मित्रों नमस्कार। गरीब सवर्णों का कोटा कायम रहेगा। कल सुप्रीम कोर्ट में पाँच जजों की एक संविधान पीठ ने महत्वपूर्ण फैसला दिया और ये फैसला था कि ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन, जो गरीब तबका है, आर्थिक रूप से कमज़ोर लोग हैं, उनको मोदी सरकार ने 10% आरक्षण सरकारी नौकरी और सरकारी शिक्षण संस्थानों में आरक्षण का प्रावधान किया था। लेकिन मामला इस सुप्रीम कोर्ट गया क्योंकि ये संविधान में 103वां संशोधन था, तो संविधान संशोधन के जरिए सरकार ने आरक्षण दिया। और उसके बाद जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में गया कि इसकी जो संवैधानिक वैधता है वो है या नहीं, इसकी जांच करने के लिए मामला सुप्रीम कोर्ट गया। कुछ लोगों ने पीआईएल डाली और नीट को लेकर, खासकर नीट जो एमबीबीएस और पीजी के लिए एडमिशन होते हैं, उन लोगों ने इसमें ऐतराज़ किया था कि उनके लिए सीटें नहीं बचती हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने इस पर सुना और ये स्प्लिट डिसीज़न आया है। स्प्लिट डिसीज़न का मतलब होता है कि पांचों जजों में एक मत नहीं था, तीन जजों ने ईडब्ल्यूएस कोटा 10% कायम रखने के फेवर में निर्णय दिया और दो जजों ने उसके अगेंस्ट निर्णय दिया। असल में जो जजों ने अगेंस्ट दिया उसमें दो जज हैं, जस्टिस रविंद्र भट्ट और जस्टिस यू यू ललित। कल जस्टिस यू यू ललित का आखिरी दिन था, आज उनका आखिरी दिन है, क्योंकि आज छुट्टी है, लेकिन इसलिए वो कल उनका आखिरी दिन मनाया गया और कल ही उनको विदाई दी गई। और अब जस्टिस चंद्रचूड़ देश के नए मुख्य न्यायाधीश होंगे। तो जस्टिस यू यू ललित और जस्टिस रविंद्र भट्ट, इनका तर्क था कि जो आरक्षण की लिमिटेशन है 50% उससे ऊपर नहीं होना चाहिए। और उन्होंने ये भी कहा कि जो 10% आप आरक्षण दे रहे हैं, इन आरक्षणों के कारण समाज में असमानता फैल रही है, उनका तर्क था। लेकिन उनके तर्क को तीन जजों ने खारिज कर दिया। उन्होंने इसके पक्ष में कहा और इन्होंने अलग-अलग अपने तर्क दिए और इन तर्कों का आप कह सकते हैं कि अपना-अपना महत्व है, क्योंकि जज बहुत विद्वान होते हैं, उनका बहुत स्टडी होती है, तो उन्होंने अपने कहा। लेकिन पहले मैं आपको बता दूं कि जो 103 संशोधन हुआ था, 103 हुआ, उसमें आरक्षण की सीमा 50 से ऊपर चली गई थी, जिसमें एससी 15% है, ओबीसी 27% है, एसटी 7.5% है और अब उसमें 10% और जुड़ गया, तो ये कुल मिलाकर आपका हो गया करीबन साठ दशमलव पाँच प्रतिशत, fifty nine point five percent, उनचास दशमलव पाँच प्रतिशत। तो ये आपका जो आरक्षण है वो जो 50% होना चाहिए था वो लगभग 60% हो गया और अब सामान्य वर्ग के लिए 40.5% ही बचा हुआ है। तो ये भी सामाजिक इसमें समरसता बढ़ेगी या सामाजिक समरसता खत्म होगी, ये इसमें विवाद का विषय है। क्योंकि आरक्षण आप देते हैं, उसका कितना फ़ायदा हुआ? ज़रूर फ़ायदा हुआ है। जो कमज़ोर तबके के लोग हैं, हमारे जो एससी और एसटी समुदाय के लोग हैं, उनको इसका ज़रूर बेनिफिट हुआ है। लेकिन इसमें जो रविंद्र भट्ट, जस्टिस रविंद्र भट्ट ने कहा कि आरक्षण हमेशा नहीं होनी चाहिए, हमेशा कायम नहीं नहीं रखनी चाहिए। जैसे जब हमारे देश में आरक्षण की व्यवस्था हुई थी और बाबा साहब अंबेडकर ने खुद अपने, जब उन्होंने आरक्षण की व्यवस्था की तो उन्होंने खुद ही कहा था कि 10 साल के लिए आरक्षण दीजिए और 10 साल के बाद आरक्षण ख़त्म हो हो जाना चाहिए। लेकिन जैसे ही 10 साल पूरे हुए तब से हर 10 साल के लिए आरक्षण बढ़ रहा है एस सी एस टी के लिए। और वो कभी-कभी इस इस विकराल रूप ले लेता है। कभी-कभी लोग सड़कों पर उतर आते हैं कि जो टैलेंट है, जो टैलेंटेड लोग हैं उनको मौका नहीं मिल पाता और जो अक्षम लोग हैं या अयोग्य हैं उनको मौका मिल जाता है कुछ लोगों को। क्योंकि आप सोचिए कि जिसका मेरिट में 99 परसेंट नंबर आया आया उसको एडमिशन नहीं मिला और जिसके 4-5 परसेंट नंबर आए उसको एडमिशन मिल गया, तो इसमें योग्यता अयोग्यता का पैमाना साफ साफ होता है। लेकिन इसको तर्क दिया जाता है कि चूँकि हमारे देश में सामाजिक अन्याय हुआ है और ऐतिहासिक रूप में अन्याय हुआ है, वर्षों से हम वैदिक काल से अन्याय की बात करते हैं और इसलिए इस देश में सामाजिक क्रांतियाँ हुई हैं, बड़े-बड़े नेता लोग इसमें आए हैं। तो चालीस प्रतिशत, चालीस दशमलव पाँच प्रतिशत अब, अब रह गया सामान्य वर्ग के वर्ग को। और अब इसमें जो ई डब्ल्यू एस का आरक्षण का हकदार कौन होगा? जिसकी परिवार की सालाना आय आठ लाख रुपए होगी। तो इसमें तो मुझे लगता है सभी लोग कवर हो जाएंगे, क्योंकि आज जो देश में स्थिति है बीस पच्चीस हज़ार रुपये से ज़्यादा किसी को तनख्वाह नहीं मिल रही है प्राइवेट सेक्टर में, और बहुत बुरा हाल है। पाँच पाँच हज़ार रुपये भी लोगों को तनख्वाह मिली, तो आठ लाख में मुझे लगता है कि नाइन्टी परसेंट लोग इसमें आ जाएंगे। कृषि योग्य भूमि पाँच एकड़ होनी चाहिए और जो घर आपका है वो 200 वर्ग मीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और आपका जो अधिसूचित नगर पालिका है उसमें एक हज़ार गज से कम होना चाहिए और गैर अधिसूचित नगर पालिका में 200 गज का प्लाट होना चाहिए। और जो अगर आप गांव में रहते हैं तो एक हज़ार वर्ग मतलब एक, एक बीघा से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। तो ये अलग-अलग इसके मापदंड है। अब इसमें जो जस्टिस, जो पांच जजों की बेंच थी उसमें न्यायमूर्ति दिनेश माहेश्वरी ने कहा केवल आर्थिक आधार पर आरक्षण संविधान के मूल ढांचा समानता के अधिकार का उल्लंघन नहीं करता है। ये जस्टिस दिनेश महेश्वरी जी का इसमें तर्क था कि जो संविधान का मूल ढांचा है, समानता का अधिकार है, उसका उल्लंघन नहीं करता, क्योंकि हमारे संविधान में समानता का अधिकार दिया गया है कि कोई भेदभाव नहीं, कोई पक्षपात नहीं, सब बराबर हैं। तो ये कहते हैं कि उसका उल्लंघन नहीं है। और जो न्यायमूर्ति जे बी पारदीवाला हैं, उन्होंने कहा कि यह सामाजिक आर्थिक आसान असमानता को ख़त्म करेगा, लेकिन आरक्षण अनंत काल तक नहीं रह सकता। इन्होंने भी यही बात कही कि अनंत काल तक नहीं रहना चाहिए। और जस्टिस बेला एम त्रिवेदी ने कहा, इसे आर्थिक रूप से कमज़ोर तबके को मदद पहुंचाने के तौर पर देखना चाहिए, इसे अनुचित नहीं नहीं कह सकते। तो ये अलग-अलग तर्क हैं और उन तर्कों पर जस्टिस रविंद्र भट्ट ने कहा कि 103 वहाँ संविधान संशोधन का जो बुनियादी ढांचा है संविधान का, वो उसके निषिद्ध भेदभाव को बढ़ावा देता है। यानी जो संविधान में कहा गया था कि आप इसमें भेदभाव नहीं करेंगे, तो ये भेदभाव कर रहा है, मतलब समानता अधिकार का उल्लंघन कर रहा है। और जस्टिस यू यू ललित जो चीफ जस्टिस थे, कल उनका आखिरी दिन था, उन्होंने भी इस पर सहमति जताई। तो कुल मिला के अब इसमें राजनीतिक दल चूंकि सब एक एक मत है इस पर, आरक्षण को लेकर सब एक साथ हो जाते हैं। कांग्रेस ने भी समर्थन किया, बीजेपी ने भी समर्थन किया, बाकी दलों ने भी समर्थन किया। बीजेपी ने कहा ही तो नरेंद्र मोदी जी का एक सपना था सामाजिक न्याय का, वो।